हेलो बेटा, आज हम प्लासी के युद्ध के बारे में यहाँ पर बात करेंगे बेटा। तो चलो शुरू करते हैं बेटा। देखो बेटा, पहली जो इंग्लिश फैक्ट्री थी वो सोलह ईस्वी में हुगली नदी के किनारे शुरू हुई। कंपनी के व्यापारी यहीं से अपना काम चलाते थे। इन व्यापारियों को उस जमाने में फैक्टर कहा जाता था। इस फैक्ट्री में एक वेयर हाउस था जहाँ निर्यात होने वाली जो चीजें थी उसको जमा किया जाता था। यहीं पर उसके दफ्तर थे जिनमें कंपनी के अफसर बैठते थे। जैसे जैसे व्यापार फैला, कंपनी ने सौदागरों और व्यापारियों को फैक्ट्री के आसपास आकर बसने के लिए कहा। सोलह ईस्वी तक कंपनी ने इस आबादी के चारों तरफ एक किला बनाना शुरू कर दिया था। दो साल बाद उसने मुगल अफसरों को रिश्वत देकर तीन गांव की जमींदारी भी खरीद ली बेटा। इनमें से एक गांव कालीकत्ता था जो बाद में कलकत्ता बना। अब इसे कोलकाता कहा जाता है। कंपनी ने मुगल सम्राट औरंगजेब को इस बात के लिए भी मना लिया था कि भी वह कंपनी को बिना टैक्स दिए व्यापार करेंगे। फिर क्या होता बेटा, कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा रियायतें हासिल करने और पहले से मौजूद अधिकारियों को ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाने में लगी हुई थी। औरंगजेब के फरमान से केवल कंपनी को ही शुल्क मुक्त व्यापार का अधिकार मिला था। कंपनी के जो अफसर थे ना, जो निजी तौर पर व्यापार चलाते थे, बस कंपनी को मिला था बेटा, जो अंग्रेजी कंपनी थी उसको मिला था कि भी आप व्यापार करोगे तो कोई टैक्स आपको नहीं देना पड़ेगा। लेकिन कंपनी के अंदर जो कर्मचारी थे वो भी अपना एक अलग से व्यापार करते थे, खुद का पर्सनल जो व्यापार था उनका वो खुद से चलाते तो उस पर भी, भी वो कोई टैक्स नहीं देते थे बेटा। इस पर वो जो बंगाल का नवाब था उस टाइम पे, नवाब मुर्शिद कुली खां बेटा, उस वो विरोध करने लग गए इस बात का। और 18वीं सदी की शुरुआत में कंपनी और बंगाल के नवाबों का टकराव हो जाता है बेटा, आपस में काफी टकराव बढ़ जाता है। फिर इसी टाइम और औरंगजेब की जो मृत्यु हो जाती बेटा, और औरंगजेब की मृत्यु के बाद बंगाल के जो नवाब होते हैं वो अपनी ताकत दिखाने लगते हैं और उन्होंने कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया बेटा। जो बंगाल के नवाब होते हैं उन्होंने कहा कि हम कोई आपको रियायत नहीं देंगे, आपकी कोई टैक्स माफ़ नहीं करेंगे, अगर आप व्यापार करते तो टैक्स देना पड़ेगा, और व्यापार का अधिकार देने के बदले कंपनी से नजराना भी लेंगे। उसे सिक्के डालने का अधिकार नहीं दिया गया कंपनी को, और उसकी किलेबंदी को बढ़ाने से भी रोक दिया। कंपनी पर धोखाधड़ी का आरोप लगाते हुए यह दलील दी कि इस वजह से बंगाल सरकार को जो राजस्व है उसकी वसूली है कम होती जा रही है और नवाबों की कमजोर शक्ति पड़ रही है इससे। कंपनी टैक्स चुकाने को तैयार नहीं थी। कंपनी का कहना था कि स्थानीय अधिकारियों की जो बे, अधिकारियों की जो बेतुकी मांगे हैं, उससे कंपनी का व्यापार में नुकसान हो रहा है और व्यापार तभी फल फूल सकता है जब सरकार शुल्क हटा ले या टैक्स हटा ले। कंपनी को इस बात का भी यकीन हो गया था कि अपना व्यापार फैलाने के लिए उसे अपनी आबादी बढ़ानी होगी, गाँव खरीदने होंगे और उनकी किलेबंदी करनी होगी बेटा। और यही टकराव दिनों दिन बढ़ता जा रहा था और इसी टकराव के कारण होता है प्लासी का युद्ध बेटा। देखो बेटा, इसका असली नाम जो था वो पलासी था, पल, पलासी, जिसे अंग्रेजों ने बिगाड़ कर प्लासी कर दिया। इस जगह को पलासी यहाँ पर पाए जाने वाले पलास के फूलों के कारण कहा जाता था बेटा। जो रेड कलर का फूल होता ना, पलास के फूल, तो इस कारण इस जगह को पलासी कहा जाता था, जिसने अंग्रेजों ने बिगाड़ के इसका पलासी बोला है। तो चलो शुरू करते हैं बेटा, फिर प्लासी का युद्ध कैसे होता है। देखो बेटा, 1756 ईस्वी में अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बनता है और कंपनी को सिराजुद्दौला की ताकत से काफी भय होता है। सिराजुद्दौला की जगह कंपनी एक ऐसे कठपुतली को नवाब बनाना चाहती थी जिसे व्यापारिक रियायतें मिले और अन्य सुविधाएं भी मिले। कंपनी ने प्रयास किया कि सिराजुद्दौला के जो प्रतिद्वंदी हैं उसमें से किसी को नवाब बना दिया जाए। कंपनी को कामयाबी नहीं मिली और जब सिराजुद्दौला को पता चला तो सिराजुद्दौला ने हुक्म दिया कि कंपनी उनके राज्य के जो राजनीतिक मामले हैं उसमें टांग अड़ाना बंद कर दे, किलेबंदी रोके अपनी और जो बकाया राजस्व है उसको चुकाए। जब दोनों पक्ष से पीछे हटने को तैयार नहीं हुए तो सिराजुद्दौला ने क्या किया, अपने जो तीस हजार जो सेना थी सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम का बाजार था, जो कासिम के बाजार में जो इंग्लिश फैक्ट्री थी उस पर हमला कर दिया। नवाब की फौज ने कंपनी के अफसरों को गिरफ्तार कर लिया और गोदाम पर ताला लगा दिया और अंग्रेज के हथियार छीन लिए बेटा अंग्रेजों के। अंग्रेज जो जहाज थे उनको घेरे में ले लिया। इसके बाद नवाब ने कंपनी का जो कलकत्ता में स्थित किला था उसको कब्जा लेने के लिए वहां पर जाने का रुख किया। कलकत्ता को हाथ से निकल जाने की खबर सुनने पर मद्रास में जो तैनात कंपनी के अफसरों ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में बेटा सेना को रवाना कर दिया और इस सेना की मदद के लिए एक नौसैनिक जो बेड़ा था वो भी दिया। इसके बाद नवाब के साथ लंबे समय तक सौदेबाजी भी चली, लेकिन आखिरकार सत्रह सौ सत्तावन में बेटा रॉबर्ट क्लाइव ने पलासी के मैदान में सिराजुद्दौला के खिलाफ कंपनी की सेना का नेतृत्व किया। नवाब सिराजुद्दौला की हार होती है इसमें बेटा, और हार का एक सबसे बड़ा कारण उसके सेनापतियों में से एक सेनापति होता है मीर जाफर।
वो धोखा दे देता है बेटा, धोखा दे देता है बेटा इस युद्ध में। मीर जाफ़र क्या करता है कि मीर जाफ़र की जो टुकड़ी होती है वो, वो इस युद्ध में ना हिस्सा नहीं लेती बेटा। और रॉबर्ट क्लाइव ने यह कहकर उसे अपने साथ मिला लिया था कि सिराजुद्दौला को हटाकर मीर जाफ़र को नवाब बना दिया जाएगा। और इसी लालच में आकर मीर जाफ़र बेटा अंग्रेज़ों की तरफ़ मिल जाता है। प्लासी की जो जंग होती है ना बेटा, ये बहुत महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट जंग मानी जाती है, युद्ध माना जाता है, क्योंकि भारत में ये कंपनी की पहली लड़ाई थी बेटा। और प्लासी की जंग के बाद सिराजुद्दौला को तो मार दिया जाता है, मीर जाफ़र को नवाब बना दिया जाता है। तो इस प्रकार बेटा ये प्लासी का युद्ध होता है। ठीक है बेटा, समझ में आ गया होगा बेटा। Thank you बेटा।